अब कैसे आप सब लोग उमीद करते हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे अच्छ होंगे अधाज हम बनाएंगे निमकी रेशिविए आप लोग वीडियो में आगे देखते रहे हैं कैसे करके मैं कैसे क्या बनाती हूं निमकी प्लेट ले लिया जिसमें मैं भी मैदा ले रही अब कुछ इतना साह अदना ले सकतो है इतना साह लोगे बस कि इसमें अजवाइन दे रहे हूं कि मेरे पसकाला जीरा नहीं आप लोग चाहे तो इसमें भी टेस्ट आता है अजबन में बहुत अच्छा लगता है इसके साफ साथ थोड़ा सा तेल साफ टूग अच्छा अब इसको अच्छे से में मीक्स कर लेती तो मैं इसमें नमक नहीं दाला क्योंकि नमक में काला नमक फिराइक करने के बाद उसको उपर से दलूँगे इसमें टेस्ट ज्यादा आता अच्छा और नमक दालके बनाने से बैस अच्छा आता लेकिन मैं नहीं दलूँगी इसमें अच्छा लगता अगता कारा नमक दाल के खाने में इसलिह मैं इसको काला नमक दाल की खऊंगी आप लुक्चाहे दे सकतो नमक दाल कर launch बना सकतक है अथmenoaron पानी स्थ्को अच्छे से मीख कर लूंगी अ Mm कि लुए शुजयरी हदा आगार धेन दॉरे दिद्ञा us पतलकर के बेल यह अच्छा होता है पतलकर के बेल दी अब इसको काट लोगा जाकूस है पतलकर के बेल यह अच्छा है पतलकर के बेल यह अच्छा है कि अच्छा है मैंने काट लिए भीष को निकाल के तील में फ्राइ कर लोंगी तील गरम हो गया हाँ करम हो गया मैं भीष में देदूंगी तीपक गया तो करके देदूंगे ऐसे ऐसे छोड़ने से पुरा अलग-अलग हो जाता है कि अच्छा है कि अच्छा लगए वह फूल गया मैं इसमें बैकिंग सुड़ा नहीं जला फिर भी अच्छे से फूला जब तक किस का कलर पूरा रेडर नहीं आज तब तक उसको फ्राइब करते रहने में अच्छा पिस प्याता है कि अच्छा से फ्राह करना अभी मैं इसको निकाल नहीं है कि दस्ता और जितना भी है मैं उसको बना लेती फिर आप लोगों से मिलते हो गया पूरा अच्छे से फ्राइब करना इतना अच्छा दिखें लग रहा है अभी इसको मैं नमक मिला लेती कि देखें मैंने काला नमक ले लिए स्कूपर से ऐसे दालके लिए अब लोग चाहे तो मिल्ची पॉड़र विजय सकते अच्छा लगता खाने में यह अब लोग एक तरह के दिखें वाव क्या वनाए लिखिया है सब वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और कामंड करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी प्रेस करके रखना ताकि नए नए वीडियो आप लोग पास जल्दी पो है